कभी कभी मैं सोचता हूँ कि सारी दुनिया, खासतौर से भारत के जो लोग हैं, वो सभी इस कंसेप्ट को अच्छी तरह से जानते हैं। एक सत्य कथा जो घट गई, नाम तो नहीं बता सकते क्योंकि अड़ोस पड़ोस का मामला है। एक बूढ़ी औरत रहती है घर में अकेली, नौकरी की उसने, उसके पति की नौकरी उसको मिली और उसने पूरी जिंदगी पैसा कमाया। कुछ उसने उसको जो उसकी शादी में मिला होगा, कुछ सोना चांदी, और कुछ उसने जो कमाया जीवन में, तो काफी उसने जितनी क्षमता थी अपनी नौ नौकरी में और जो वो कमा सकी, बचा सकी, तो पैसा भी कमाया और उसने बड़ा सारा सोना चांदी भी इकट्ठा किया। उसका एक लड़का, उसकी बहू और उसके बच्चे वो दूर चले गए, क्योंकि जो बूढ़ी महिला थी उसकी अपने बेटे से बनी नहीं या उसकी बहू से बनी नहीं, तो वो पास में दूर किराए पे जाके रहने, रहने लगे। उस बूढ़ी के आज दो तीन दिन पहले कुछ दिल में दर्द वर्द हुआ, वो हॉस्पिटलाइज हो गई और दिन दहाड़े उसके घर में चोरी हो गई। उसका जो जीवन भर का और जो उसके सास का ससुर का जो उसने दिया होगा सोना चांदी, वो सब ले गए और सारा जितना जीवन का उसका पैसा था वो भी चली गई और वो हॉस्पिटलाइज भी है। तो जीवन का ये फलसफा और जीवन का ये सिद्धांत है, ये बड़ा कॉमन सा सिद्धांत है कि अगर उसके बच्चे और वो उसके लड़के, उसकी बहू और वो सब एक ही, एक ही घर में रहते तो उसकी चोरी ना होती, हो सकता है दिल की बीमारी भी ना होती, क्योंकि दिल, बच्चे जब दूर जाते हैं तो दिल में दर्द होता है, तो परेशानियां आती हैं शरीर में। तो हम बार-बार कहते हैं इकट्ठा रहो, इकट्ठा रहो, इकट्ठा रहो। और बड़े बुद्धिजीवी और बड़े कलाकार लोग, बड़े जानकार, बड़े डॉक्टर, बड़े पीएचडी, मतलब ऐसे ऐसे लोग जिनको आप हमेशा सम्मान देते हैं, वो पूछते हैं जी उद्देश्य क्या है, इकट्ठे होने का उद्देश्य क्या है। तो पड़ोस में जो बूढ़ी का सारा सामान चला गया, उससे उद्देश्य समझ में आ जाना चाहिए कि उसका उद्देश्य इकट्ठे होने का क्या था। अगर उसका बेटा, उसकी बेटे की बहू और वो बच्चे अगर उसके साथ रहते तो ना वो शायद बीमार होती और उसका जिंदगी भर का पैसा बच जाता, उसका बचता, उसके बच्चों का बचता, तो उसके पोतों का बचता, पोती का बचता, तो परिवार का बचता। तो इतना सा तो फलसफा है, इतनी सी तो बात है कि अगर आप इकट्ठे रहोगे तो आपका सब कुछ बच जाएगा, आपके बच्चों का काम आएगा, उनके बच्चों का काम आएगा, और आप लड़ रहे हो और मर रहे हो, उसी के लिए लड़ रहे हो, मर रहे हो। अब शायद उस बूढ़ी को समझ में आए, और हो सकता है कि उसे ज्यादा घात लगे तो नुकसान ज्यादा हो, तो दिल की बीमारी या कुछ और भी हो सकता है।
मतलब इकट्ठे होने का फ़ायदा बताने के लिए लोग उद्देश्य पूछते हैं, उनके दिमाग में जो सड़ा गला भरा हुआ है कि लोग लोग इकट्ठे होते हैं तो कहाँ जाते हैं, राजनीति में जाते हैं, कहाँ जाते हैं, कोई संगठन बनाते हैं, तो सबका एक ही तरफ़ दिमाग चलता है राजनीति, किसी का इस तरफ़ दिमाग नहीं चलता कि इकट्ठे होने से परिवार भी बसते हैं, इकट्ठे होने से हम सब बच जाते हैं, इकट्ठे होने से नहीं। लालचंद रैगर जी यहाँ जो टीचर हैं बोल रहे थे, कह रहे थे जितने भी संगठन है, जितने भी अम्बेडकरवादी लोग हैं, मैं सब में काम करता हूँ, सब में जाता हूँ। ऐसे बहुत लोग हैं जो सब में काम कर रहे हैं, उनके बड़े दर्द हैं, वो सब में काम कर रहे हैं, सब में जाते हैं, जहाँ भी डॉक्टर Ambedkar का फ़ोटो दिखाई देता है सब में जाते हैं। बड़ा दर्द है ऐसे लोगों को। कुछ दिन पहले तक हम भी ऐसे थे। और फिर वो कहते हैं कि मैं बड़ा दुखी भी हूँ क्योंकि डॉक्टर Ambedkar का सपना पूरा नहीं हो रहा। तो लालचंद रैगर जी जैसे जो हमारे भाई हैं, वो समस्या भी खुद बता रहे हैं और समाधान भी खुद बता रहे हैं। वो समस्या बता रहे हैं कि मैं बड़ा दुखी हूँ और वो प्रयास कर रहे हैं, सब में जा रहे हैं, मगर वो बीमारी नहीं पहचान रहे। वो ये भी कह रहे हैं कि इतने सारे संगठन हैं, इतने सारे संगठन के होते हुए भी हमारे सारे अधिकार चले गए, सब कुछ चला गया, मैं बड़ा परेशान हूँ। और वो ये भी कह रहे हैं कि मैं सब में जाता हूँ। और ऐसे हमारे लाखों लोग हैं जो सब में जा रहे हैं और बहुत परेशान है और उनको समस्या का समाधान नहीं दिखाई दे रहा। उनको लगता है कि ज़्यादा संगठन होने से और सारे संगठनों में जाने से समस्या का समाधान होना चाहिए। मतलब वो ये मानते हैं कि अगर कार बहुत ज़्यादा हो और सब तरह की कार हो और हम सब तरह की कार में बैठ जाएँ तो हम पहुँच जाएँगे, हमें जहाँ पहुँचना है। भाई कैसे पहुँच जाओगे? आपने तो लाखों कार इकट्ठी कर दी है, उन्होंने सारा जगह घेर ली है, सारी सड़क घेर ली है। अब वो कार आपस में टकरा रही हैं और आप सब में बैठना चाहते हो, जो पॉसिबल नहीं है। और वो कार इतनी ज़्यादा है कि सड़क ही खत्म हो गई, तो वो डेस्टिनेशन पे पहुँचे कैसे, कैसे ना पहुँचे। तो लालचंद रैगर जी जैसे जो लोग हैं, उनको सिर्फ़ इतना सोचना है कि अगर सबको मदद करोगे और सब संगठनों को संगठन मानोगे तो सारे संगठन कहेंगे जब हमको नेता मानते हो तो हम ही आगे बढ़ेंगे, बाकी नहीं बढ़ेंगे। और वो आपस में कंपटीशन करेंगे, आपस में टकराएँगे, उनकी कार आपस में टकराएँगी, कोई उल्टी, कोई सीधी, कोई टेढ़ी, कोई मेढ़ी, कोई ट्रैक्टर भी लेके आएगा, कोई स्कूटर लेके आएगा, कोई टेंपो लेके आएगा, तो वो डेस्टिनेशन नहीं पहुंचेंगी, वो आपस में लड़ती रहेंगी, मरती रहेंगी। इसको इस तरह से समझें लालचंद रैगर साहब और बाकी साथी जो भी समझते हैं।
कि राजनीति के हज़ारों संगठन हैं और आप सब में जाते हैं और आपका जो वोट है, अगर आप शेड्यूल cast हैं तो सोलह परसेंट है, अगर आप सवर्ण समाज मानते हैं अपने आप को S C S T OBC मानते हैं तो वो नब्बे परसेंट है, ज़्यादा भी हो सकता है। मगर आपके जो संगठन है वो लाखों की संख्या में है और सबके पास में दस दस बीस बीस तीस तीस वोट हैं, तो आप कैसे जीतोगे? आपने बहुत सारे मत बना रखे हैं, बहुत सारे पंथ बना रखे हैं। आप सारे गुरुओं को मानते हो, अलग अलग लोग सारे गुरुओं में जा रहे हैं, जिनके धर्म के मत हैं, धर्म के लोग हैं, जिनके डेरे हैं, जिनके बाबा हैं, जिनके साधु हैं, जिनके संत हैं, और वो कभी नहीं कहते कि हम एक साथ बैठेंगे, मगर आप सब में जा रहे हो, यानी कि आपके भाई सब में जा रहे हैं। तो किसी भी आदमी का कहीं पहुँचना नामुमकिन है, इस जीवन में तो नहीं पहुँच सकते। आप ऐसे मान के चलें कि जैसे सरकारी कर्मचारियों के हजारों संगठन हैं और सरकारी कर्मचारियों की डिमांड एक है कि हमारा आरक्षण लागू होना चाहिए, या जो प्राइवेटाइजेशन है वो रुकना चाहिए, या जो गवर्नमेंट सेक्टर है वो बढ़ना चाहिए, और भी कंपनी आनी चाहिए जो गवर्नमेंट सेक्टर की हैं और वो बिकने नहीं चाहिए। और जब हजारों लाखों संगठन सरकारी कर्मचारियों के हैं और सब अलग अलग डिमांड कर रहे हैं और डिमांड एक ही है, और आप हजारों लाखों संगठनों को समर्थन भी कर रहे हैं, तो आपकी बात तो कोई गवर्नमेंट मानने वाली है नहीं, क्योंकि उसे पता है कि आप हजारों लाखों संगठन में और सब अलग अलग हैं, और बेशक आप सबको सपोर्ट करते हैं मगर वो एक नहीं है, इसलिए उनकी बात नहीं मानते। आपके जितने भी आर्थिक जो लोग हैं जो पैसे की बात करते हैं, बैंक की करते हैं, फाइनेंस की करते हैं, या कंपनी खोलने करते हैं, या स्कूल खोलने करते हैं, या कोई हॉस्पिटल खोलने की बात करते हैं, वो सब अलग अलग हैं। इसलिए आपका पैसा इकट्ठा नहीं होगा। जब इकट्ठा नहीं होगा तो आप लड़ नहीं सकते, आपके पैसे पे घुमाव नहीं आएगा, आप काम नहीं कर सकते, छोटे छोटे चीजों से बिखर जाएँगे। आपके लाखों की संख्या में बुद्ध विहार हैं, कबीर भवन है, गाडगे भवन है, दुर्बलनाथ भवन है, राम बाबा के भवन हैं, जितने भी आपके संत हैं उन सबके भवन चल रहे हैं, Ambedkar भवन है, और वो सारे एक साथ नहीं है तो आपके कोई भवन नहीं है। आप अपने शहर के भवन में जा सकते हो तो दूसरे शहर के भवन में जा भी नहीं सकते आप। तो आपके लिए वो
माइक खोलिए सुधीर जी माइक।
यह सभी समस्या जानते हैं, इसलिए समस्या को बार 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 बता के कई बार मुझे लगता है कि समस्या तो सारा सबको पता है, बस उनको ये पता करना है कि इसका सॉल्यूशन क्या है। इसका सॉल्यूशन बड़ा सिंपल सा है कि आपको इन सभी लोगों को सपोर्ट करना बंद करना पड़ेगा। आप इनको सपोर्ट मत कीजिए, क्योंकि अगर आप इनको सपोर्ट करते हैं तो ये इकट्ठे नहीं होंगे, क्योंकि इन्हें पता है कि 50 लोग हमें सपोर्ट करते हैं, उनका काम 50 में चल जाता है। ये जितने भी लोग हैं जो छोटे-छोटे ग्रुप चला रहे हैं और उसको संगठन कहते हैं, छोटी-छोटी संस्था चला रहे हैं और उसको वो संस्था कहते हैं, ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, संगठन कहते हैं। ऐसे की संख्या 31 लाख है, जिसमें 29 लाख लगभग एक्टिवेट है जो चल रहे हैं, और वो हमारे समाज के ज़्यादा हैं। तो इन उनतीस लाख में आप किसको कितना कितना पैसा दे पाओगे, किसको कितना कितना टाइम दे पाओगे, और वो तुम्हारे लिए क्या क्या करेंगे? वो आपके लिए कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि गवर्नमेंट उनकी बात नहीं सुनती, समाज में उनका स्थान नहीं है और संविधान में उनका बल नहीं है, यानी जो जनसंख्या बल है संविधान के हिसाब से पूरा है नहीं। जब संविधान के हिसाब से जनसंख्या बल नहीं है और गवर्नमेंट उनतीस लाख अलग अलग संगठनों की बात सुने क्यों, तो आपस में लड़ रहे हैं, गवर्नमेंट का काम चल रहा है। तो आप बेशक कितना भी कहते रहे कि हम सबको सपोर्ट कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, हमारी बात नहीं बनती, आपकी जीवन भर बात बनेगी नहीं। तो आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा, तो क्या हम WE the people को सपोर्ट करें? आप WE the people को बिल्कुल सपोर्ट मत करो। आप WE the people के जो आइडियोलॉजी है इस पर चिंतन करो, इसको मदन करो, क्योंकि ये बुद्ध की आइडियोलॉजी है, ये ज्योतिबा फुले की आइडियोलॉजी है, ये बुद्ध से पहले जो वज्जी लोग थे और जो शाक्य संघ के लोग थे, गणराज्य के लोग थे, यानी बुद्ध के पिताजी, उनके दादा सिंहनु, उनकी आइडियोलॉजी है। ये भारत के गणराज्य की है, ये गोंडवाना लैंड की आइडियोलॉजी है। तो आप इस पर सोचो कि इस आइडियोलॉजी को, इस विचार को कहाँ से चला है ये और कहाँ पहुँचा दिया, और बाबा साहब ने फिर उखाड़ के, निकाल के, झाड़ के, पहुँच के आपको दे दिया, जो हमारे महापुरुषों का है। कोई व्यक्ति ये कहे कि जी आप तो बुद्ध का बोल रहे, हम तो बुद्ध के आदमी नहीं। आप बुद्ध को उठा के साइड में रख दो और बुद्ध की मूर्ति को कपड़े से ढक के बाँध के ऊपर टांड पे चढ़ा दो, बुद्ध को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और उस बात को मान लो जो बुद्ध ने की थी, क्योंकि बुद्ध ने बचपन में देखा कि उसके यहाँ गणराज्य संघ है, और गणराज्य संघ यानी संघ जो है, सम्मिलित लोगों का जो विचार है वो बहुत ऊँचा है, और उसमें वो अंदर आते थे। यानी सिद्धार्थ गौतम को अगर हम डॉक्टर Ambedkar की किताब भगवान बुद्ध और उनका धम्म का पहला चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें लिखा हुआ है कि सिद्धार्थ गौतम को संघ के आगे पेश होना पड़ा और संघ ने एक निर्णय दिया जो सिद्धार्थ गौतम ने नहीं माना। वो नियम ये था कि जो वहाँ लड़ाई होनी थी पानी के पीछे कोलियों में और शाक्यों में, उसमें ये बात थी कि कोली और जो शाक्य थे वो रोहिणी जो रिवर थी उसका पानी ले जाते थे, उसका झगड़ा होता था हर साल, क्योंकि पानी तब जमीन से नहीं आता था, बहता हुआ पानी आता था, और चावल दोनों को यानी दही जो है, धान है, दोनों को बोने पड़ते थे, और धान बोने के लिए बहुत पानी चाहिए, तो पानी में कभी कोली ले जाते थे, कभी शाक्य ले जाते थे, बंटवारा सही नहीं होता था। तो उनमें झगड़ा हुआ, झगड़े हुए तो उनमें डंडे बाहर निकल आए। तो उसमें जो शाक्य संघ था उसने निर्णय किया कि हम युद्ध करके जीतेंगे। सिद्धार्थ गौतम ने युद्ध के लिए मना कर दिया।
क्योंकि संघ ने नियम पास कर दिया कि युद्ध होगा और सिद्धार्थ गौतम ने मना कर दिया, तो संघ के नियम से सिद्धार्थ गौतम या सिद्धार्थ गौतम के जो फादर हैं, जिनको शुद्धोधन बोलते हैं, या उनके दादा थे जो सिंहनु थे, वो सिंह जो शाक्य संघ है, जो संघ है उससे बड़े नहीं है, बेशक वो सबसे बड़े जमींदार हैं। तो संघ का नियम मानना पड़ेगा और जो नियम नहीं मानेगा उसका दंड भी था। तो वो दंड दिए उस किताब के अनुसार लिखा हुआ है। तो दंड जो तीन तरह का दंड था, उसमें एक तरह का दंड जो माना, ये माना कि भाई मैं यहाँ से चला जाता हूं बाहर, और मैं यहाँ से बाहर चला जाता हूं तो मैं यहाँ रहूंगा नहीं। उनको एक तरह से देश निकाला या शाक्य संघ का निकाला दिया गया और वो चले गए। ये बात इसलिए यहाँ बताई जा रही है कि आप जो वो शाक्य संघ के जो नियम थे, जो गणराज्य के नियम थे, वो इतने मजबूत थे कि उस पर बड़ा कोई नहीं था, संघ ही संघ का मालिक होता था और वो सारे नियम, सारी चीजें संघ की संविधान के अंदर है, क्योंकि संविधान संविधान का मालिक है, संविधान का कोई मालिक नहीं है। भारत गणराज्य संघ का मालिक भारत गणराज्य संघ है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नहीं होता, या कैबिनेट नहीं होती, या जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो नहीं होते। भारत गणराज्य संघ होता है, यानी वी द पीपल होते हैं, हम भारत के लोग होते हैं। तो आप वी द पीपल की बात को मत मानिए, क्योंकि आपके जो दिमाग के अंदर भरा हुआ है अभी तक वो ये है कि जैसे बाकी संगठन होते हैं ऐसा ही ये वी द पीपल है, इसमें क्या अंतर है? हालांकि हम बार-बार बताते हैं कि वी द पीपल, हम भारत के लोग, संघ है, और संघ और संगठन में अंतर होता है। दरअसल संघ जो होता है वो बाबा साहब ने बनाया था, जिसको इंग्लिश में ऑर्गेनाइज बोलते हैं। संघ का मतलब है कि पूरे भारत में और भारत के बाहर जो भी व्यक्ति S C, S T, OBC है, यानी समण है, पुरानी भाषा में समण बोलते थे, वो इसका मेंबर है। जो ज्यादा काम करते हैं, जैसे मैं हूं, या दशरथ हिनुनिया जी हैं, या भागचंद पिंगलोजिया जी हैं, या छोटन लाल जाटव जी हैं, ऐसे जो लोग काम कर रहे हैं, या अभिषेक, एडवोकेट अभिषेक राज जी हैं जो सुप्रीम कोर्ट में हैं, ऐसे लोग जो ज्यादा काम करते हैं और जो उनको हम एक तरह से एक्टिव मेंबर मान लेते हैं, और जो लोग नहीं काम कर रहे हैं वो मेंबर तो हैं और मेंबर रहेंगे, चाहे वो कुछ भी हैं, चाहे किसी भी पार्टी में है, किसी भी धर्म में है, कहीं भी है, चाहे वो माँ के पेट में है, चाहे माँ के पेट से बाहर हैं, वो इसके मेंबर हैं और वो आजीवन मेंबर हैं, क्योंकि इसका कोई शुल्क नहीं है। वी द पीपल किसी से कोई पैसा नहीं लेता और ना ही लेगा, पब्लिक से कोई पैसा नहीं लेता। इसके एक्टिव मेंबर इसका खर्चा चला लेते हैं, वो भी बहुत थोड़ा सा होता है, ज्यादा खर्च नहीं करते। ये तो रोटी भी अपने घर से ला के खाते हैं, पानी भी अपने घर से ला ला के पीते हैं, ये तो रोटी भी नहीं मांगते किसी से, जैसा कि समण के संघ का नियम था पहले, वो भी अपनी रोटी लेके आते थे, वो किसी से नहीं मांगते थे, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते थे, क्योंकि जिसकी रोटी खाओगे उसका नियम मानना पड़ेगा। जो आपको बुलाएगा, जो आपको खाएगा, आप उसका विरोध नहीं कर सकते गलत बात का। आप चुपचाप तो रहोगे मगर विरोध नहीं कर सकते। तो हमें विरोध करना है गलत बात का, इसलिए हम रोटी भी अपनी लेके जाते हैं, खर्चा भी अपना करते हैं, तो हमें जरूरत नहीं हाथ फैलाने की। तो हम बिल्कुल इंडिपेंडेंट हैं, वी द पीपल है।
तो ये कैसे अलग है? ये ऐसे अलग है कि इसके अंदर कोई भी व्यक्ति कभी भी इसका सर्वे सर्वा नहीं बनेगा, क्योंकि संघ का सर्वे सर्वा बुद्ध भी नहीं है। संघ का सर्वे सर्वा शुद्धोधन भी नहीं है, जो बुद्ध के फादर है वो भी नहीं है। संघ तो हर साल कुछ ना किसी को चुनता है, जैसे संविधान के अंदर चुनते हैं पाँच साल में। और वो चुनता भी है तो वो संघ के अधीन है, यानी कि बहुमत से जो नियम पास होगा वो सभी मानना पड़ेगा। इसलिए यहाँ कोई व्यक्ति कभी बनेगा नहीं, जीवन में नहीं बनेगा। अगर कोई व्यक्ति यहाँ सर्वे सर्वा बनेगा संघ के नियम के विरुद्ध तो संघ खत्म हो जाएगा। कोई व्यक्ति अगर यहाँ पैसा कलेक्ट करेगा, पैसा इकट्ठा करेगा तो संघ के नियम के विरुद्ध संघ खत्म हो जाएगा। तो कहते हैं संघ की आवश्यकता क्या है? संघ की आवश्यकता इसलिए है तो पहले तो ये समझें कि संघ में और संगठन में अंतर क्या है। संगठन जितने भी बनाए जाते हैं, उनका एक मालिक होता है। ये मनुस्मृति पर आधारित होते हैं, क्योंकि मनुस्मृति में जो सिद्धांत दिए हैं, वो राजा रानी के दिए हैं। वो राज्य का मालिक जो होता है, वो राजा होता है। और जो राजकुमार और राजकुमारी होते हैं, वो उसके आने वाले मालिक होते हैं। यानी उनको पहले से पता है कि ये राजा है, और जो बूढ़ा राजा है, बड़ा है, वो महाराजा है, और जो छोटे राजा है, उनको राजकुमार बोलते हैं, राजकुमारी बोलते हैं। तो वही राजा बनेंगे आगे जाके मरने के बाद में, या पहले भी बन सकते हैं अगर वो उनको शासन राजगद्दी देते। तो उनका एक मंत्री होता है मनुस्मृति के अनुसार, क्योंकि राजा का एक मंत्री होता है महामंत्री, और उसका एक कैशियर होता है यानी खजांची होता है, उसके कुछ और मंत्री होते हैं, और वो एक पूरा पूरा नेक्सस बनाते हैं, पूरी एक कैबिनेट टाइप बनाते हैं, और उसमें वो डिसीज़न करते हैं। उसमें पब्लिक का डिसीज़न नहीं होता, यानी पब्लिक से चुन के कोई आदमी नहीं आ सकता। राजा जिसको नॉमिनेट करेगा वो मंत्री रहेगा। तो प्रजा का क्या काम है? प्रजा का काम है राजा की बात को मानना, और जो ना माने उसे जेल में या कोड़े। तो पैसा कहाँ से आएगा? राजा तो कमाता नहीं, उसका मंत्री तो कमाता नहीं, तो पैसा आएगा जो प्रजा खेत में काम करेगी, ज़मीन में काम करेगी, फ़सल उगाएगी या कोई उद्योग धंधा करेगी, उसमें से लगान देगी, टैक्स देगी, रेवेन्यू देगी। मगर संघ क्या कहता है? अब ये जो जितने भी संगठन आज की डेट में चल रहे हैं, ये मनुस्मृति पर आधारित है। इन सारे संगठनों में, चाहे वो पॉलिटिकल हैं, हमारे भी, और जो चल रहे हैं वो भी, उनके तो चलेंगे चलेंगे, क्योंकि वो तो मनुस्मृति को मानते हैं, हम नहीं मानते, मगर हम चलाते मनुस्मृति के आधार पर। हमारे यहाँ एक प्रेसिडेंट होता है सभी तरह के संगठनों का, चाहे वो धार्मिक हैं, चाहे वो राजनीतिक हैं, चाहे वो लड़कों के हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के हैं, चाहे चाहे वो आर्थिक हैं, कैसे भी हैं। तो उनका जो एक व्यक्ति होता है वो उसका मालिक होता है, उसे प्रधान बोलते हैं, प्रेसिडेंट बोलते हैं। उसका एक जनरल सेक्रेटरी होता है, जैसे उसमें जो महामंत्री होता है, यहाँ एक जनरल सेक्रेटरी होता है। उस जनरल सेक्रेटरी के नीचे कुछ सेक्रेटरी होते हैं, एक फाइनेंस सेक्रेटरी होता है, वित्त सचिव बोलते हैं जिसको, और कुछ सीईसी के मेंबर होते हैं, और उसके बाद में होते हैं हमारे जैसे मूर्ख लोग जो उनको हर साल पर्ची कटा के पैसे देते हैं और उनका झंडा उठाते हैं। और हमारे जैसे मूर्ख लोग ये भी कहते हैं, देखो हम तो पूरी, हमने तो झंडा पूरा सर पर रख के उठाया जी, हमने तो पर्ची पूरी कटवाई जी, हम तो कार्यक्रम में आए भी जी, और जहाँ कार्यक्रम होता है वहाँ जाते हैं भी जी, मगर अधिकार सारे हमारे चले गए जो बाबा साहब लेके आए। और फिर हम उम्मीद उन्हीं से करते हैं जो लाखों संगठन में अलग अलग हैं कि ये करेंगे, कुछ करेंगे।
और ऊपर से हम उन संगठनों में आपस में लड़ाई भी करते हैं कि तेरा संगठन खराब है, मेरा संगठन अच्छा है, तेरा प्रधान खराब है, मेरा प्रधान अच्छा है, तेरा मालिक अच्छा है, मेरा मालिक खराब है। ये मनुस्मृति के आधार पर जो हमारे संगठन है तो लाभ किसको पहुंचाएँगे? जो आइडियोलॉजी होगी। आइडियोलॉजी है, विचारधारा है मनुस्मृति की, तो लाभ भी मनुस्मृति को होगा। मगर अगर विचारधारा आप संविधान की लोगे संगठन में तो लाभ संवैधानिक होगा, संविधान को होगा। तो वो यहाँ किसी ने लागू किया नहीं और वो बताते भी नहीं। वो तो हमको कहते हैं आप झंडा उठाते रहो, आप पर्ची काटते रहो, बस आपको बताना नहीं है। और हम कभी पूछते नहीं, क्योंकि हमको जानकारी नहीं कि संघ तो हमारा है, जो संघ का सिस्टम है वो हमारा है। अब चूँकि हम इसको अलग स्पेसिफाई करें तो हम इसको समण संघ बोलते हैं। बुद्ध ने तो इसको समण संघ नहीं बोला, शाक्य संघ में तो समण संघ नहीं बोला, मगर वो समण लोग थे, हम भी समण लोग हैं, तो ये समण संघ है। तो इसका नियम संविधान के आधार पर बेसिकली संविधान उसी नियम से लिया गया है। तो इसमें सबका विकास होगा, इसमें सबकी जानकारी होगी, इसमें सबको बोलने का अधिकार है, इसमें आ सकते हैं, इसमें काम बहुमत से होगा। कोई व्यक्ति अगर ज्यादा काम भी करता है वो भी निर्णय नहीं ले सकता, कोई व्यक्ति अगर कम काम करता है वो भी निर्णय नहीं ले सकता। निर्णय जो होगा वो बहुमत से होगा। आपने जो बात कहनी है कह दीजिए आप। तो हमारे लोगों को तो अच्छे अच्छे जानकार लोगों को, जिन्होंने दो दो तीन तीन महीने यहाँ सुनवाई भी की है, सुना भी है, उनको भी संघ समझ में नहीं आता। और जिनको संघ समझ में आ जाता है वो टस से मस नहीं होते, वो लग गए काम पे। उन्हें पता चल गया कि हमारी मुक्ति का रास्ता तो यही है। तो जो यहाँ लालचंद रैगर जी कह, कह रहे थे, लालचंद रैगर साहब जैसे जितने भी हमारे भाई हैं, जितने भी लोग हैं, वो इस बात को ध्यान से सुने कि अगर मनुस्मृति के आधारित संगठन बनेगा तो लाभ मनुस्मृति का होगा, और अगर संवैधानिक आधार पर स्ट्रक्चर बनेगा तो संवैधानिक आधार पर बनेगा। तो बना लो भाई जिसको बनाना है। We the people में अगर बात समझ में नहीं आती है तो आप सबको इकट्ठा कर लो। ये we the people भी यही काम करता है, ये सबसे कहता है कि आप इकट्ठे हो जाओ। हमने सभी जितने भी लोग हैं, सभी तरह के संगठन है, उनके बहुत हाथ पैर जोड़े। 2014 से लेके और 2018 तक बहुत हाथ पैर जोड़े हमने। हमने उनको बुलाया भी, उनकी दावत भी की, उनसे रिक्वेस्ट भी की, भाई इकट्ठे हो जाओ, हमारे सारे अधिकार चले गए, हमारी क्या गलती है भाई, हमने तुम्हारा झंडा भी उठाया भाई, हमने तुम्हें पर्ची भी काटी है, हम तुम्हें नेता भी मानते हैं, आगे भी हम नेता मानेंगे, भाई हमारी गलती तो बताओ क्या गलती है। तो गलती हमारी ये है क्योंकि हमने उनको कभी ये नहीं कहा कि तुम इकट्ठे हो जाओ। हमारी गलती यह है कि हमने कभी उनको ये नहीं कहा कि अगर तुम इकट्ठे ना हुए तो हम पैसे नहीं देंगे। हमने कभी उनको ये नहीं कहा कि भैया अगर तुम इकट्ठे नहीं हुए सारे के सारे तो हमको इकट्ठा कहने के लिए मन बंद हो जाओ, हमें क्यों कहते हो इकट्ठा होने के लिए जब तुम नहीं इकट्ठे हो सकते। हमारे बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग हैं, भारत में कमी नहीं है, और उन्होंने बड़े बड़े कार्यक्रम बना के हमको दिए हुए हैं और बड़े बड़े कार्यक्रमों की वो बहुत अच्छी वकालत भी करते हैं। और बाबा साहब Ambedkar के और बुद्ध के और ज्योतिबा फुले के बड़े अच्छे अच्छे जानकार भी हैं।
और पहले भी हैं और वो पैदा हो भी रहे हैं, मगर उनके दिमाग में जरा सी बात नहीं आई। वो कहते तो हैं कि इकट्ठा होना इकट्ठा होना है, मगर उनके जरा सी बात दिमाग में नहीं आई कि भाई हम कुछ लोगों को इकट्ठा होने के लिए बोल रहे हैं, हम सबको इकट्ठा होने के लिए क्यों नहीं बोल रहे? हम ये क्यों कहते हैं कि इस आदमी, इस नेता, इस संगठन, इस ग्रुप के लिए इकट्ठे हो जाओ? हमें बाबा साहब ने कब ये कहा था कि एक संगठन के लिए इकट्ठा होना या अलग अलग संगठन बनाने या हज़ारों संगठन बनाने? एक स्टेटमेंट दिखा दो मुझे बाबा साहब की, जो बाबा साहब Ambedkar को रट्टा मारते हैं, बाबा साहब को पढ़ते हैं, बाबा साहब के वॉल्यूमों का एक एक ऐसा वृत्तांत देते हैं जो बाबा साहब की, बाबा साहब के नाम पे धमकाते हैं, मैं तो ये कहूँगा आतंक फैलाते हैं। मतलब कोई आदमी अगर बाबा साहब के बारे में नहीं जानता तो उसको पूरी कोटेशन पढ़ा देंगे। कोई बुद्ध के बारे में नहीं जानता तो पूरा पाली में पढ़ा देंगे। कोई ज्योतिबा फूले के बारे में नहीं जानता तो पूरा गुलामगिरी पढ़ा देंगे उसको और अच्छी तरह धमका देंगे, बेचारा चुप हो जाता है, कहता भाई इनको ज़्यादा जानकारी है, मैं क्या बोलूँ, ये विद्वान लोग हैं। भाई काय के विद्वान हो? जब इकट्ठे नहीं हो पाए, जब तुम बाबा साहब की बात जो संगठित रहोगी वो नहीं समझ पाए, जब बुद्ध के संघ को नहीं समझ पाए और खुद कहते हो कि इकट्ठे हो जाओ और खुद इकट्ठे नहीं होते हो, तो फिर काय के विद्वान हो? कहा बुद्ध ने कहा पूरे tripitika में लिखा है कि भाई अलग अलग इकट्ठे होना, और कहा बाबा साहब Ambedkar ने कोई स्पीच भी दी है जब उन्होंने ये कहा हो कि मेरे मरने के बाद में इतने लाख संगठन बना के इकट्ठे हो जाना, भाई जितने ज़्यादा संगठन होंगे उतना फ़ायदा होगा। तो हमारे जो लालचंद रैगर जैसे जो भाई हैं वो ये समझते हैं कि ज़्यादा संगठन होने से ज़्यादा फ़ायदा होगा। भाई संगठन एक होगा तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, और संगठन अगर ज़्यादा होंगे तो जितने ज़्यादा होते जाएँगे उतने नुकसान होता जाएगा, क्योंकि आपकी शक्ति बटेगी, आपका पैसा बटेगा, आपका टाइम बटेगा। तो जिससे आप डिमांड कर रहे हो, यानी संविधान से आप डिमांड कर रहे हो, पार्लियामेंट से आप डिमांड कर रहे हो, तो संविधान क्यों सुनेगा आपकी? संविधान कहता है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी पार्लियामेंट में है। तो आपकी तो हिस्सेदारी हो नहीं सकती, क्योंकि आप तो लाखों हिस्से में टूटे पड़े हैं और वहाँ तो हिस्सेदारी के कुल सात सौ, सात सौ, साढ़े सात सौ तो सीट सारी हैं। तो लाखों में जो टूटे पड़े हैं वो उन सीटों तक कैसे पहुँचेंगे, तो अपनी बात कैसे रखेंगे? तो संविधान ना बचाए उनको, संविधान तो बिल्कुल नहीं बचाएगा। संविधान तो साफ़ कहता है मरो जाके, जब तुम मेरी बात नहीं सुनते तो जाके जहर खा लो, जाके मर जाओ। जब मैं चीख चीख के तुमसे कहता हूँ कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी हिस्सेदारी ले जाओ मेरे से, मैं संविधान हूँ, मैं तो रक्षा करने के लिए तैयार बैठा हूँ, और तुमको अपनी रक्षा नहीं करनी तो मैं क्या करूँ? तो मेरे विधि विधान का तरीका है, क्योंकि मैं संविधान हूँ, तुम इकट्ठे तो हो जाओ और इकट्ठे होके आ जाओ। तो लोग कहते हैं जी इकट्ठे होने से क्या होगा? अरे इकट्ठे होने से संविधान आपको बचा लेगा। जी इकट्ठे होने से तो एमपी एमएलए बनेंगे। अरे भाई बिना एमपी एमएलए के भी बचा लेगा, संविधान में लिखा हुआ है। संविधान में नहीं लिखा हुआ है कि एमपी एमएलए बनेंगे तभी बचेंगे। संविधान कहता है we the people of India. वो कभी ये नहीं कहता we the MLA of Vidhan Sabha, we the MP of Lok Sabha, we the MP of parliament, वो कभी नहीं कहता। वो हमेशा कहता we the people, हम भारत के लोग। वो कभी नहीं कहता कि हम भारत के एमपी या हम भारत के एमएलए या हम भारत के प्रधानमंत्री या हम भारत के राष्ट्रपति, कभी नहीं कहता। तो संविधान we the people से चलता है।
तो लोगों को यकीन नहीं हुआ इस बात में कि अगर इकट्ठे हो जाएँगे, क्योंकि बात निकाल दी ना दिमाग से कि इकट्ठे होने में ताकत होता है, बल होता है। अगर वो बुद्ध की बात याद होती जिसमें बुद्ध कहते हैं कि सात अजय नियम हैं दुनिया के, अपरिहार्य नियम है, यानी जिनको कोई नहीं हरा सकता, उनमें एक नियम ये भी है कि जो लगातार इकट्ठे होते रहेंगे और एक डिसीजन लेंगे और उस डिसीजन पर काम करेंगे, उनको दुनिया की कोई ताकत नहीं हरा सकती। ऐसा उन्होंने अच्छी तरह से बताया है वज्जी लोगों को, और जो वसाकार आया था मंत्री उसको बताया है, और ये बात दुनिया में चलती है। तो we the people of India में जब लोगों को यकीन नहीं हुआ तो हम लोगों को कहते हैं कि दो अप्रैल अट्ठारह याद करो भाई, दो अप्रैल अट्ठारह को कोई नेता नहीं था तुम्हारा, तुम्हारे संविधान का एक पन्ना निकाल के फाड़ के फेंक दिया कि जाओ आज से S C S T act खत्म कर दिया, ये तुम्हारा संविधान खत्म आज से, और सारे के सारे नेता भाग गए, कोई नहीं आया सड़क पे। तब WE the people आए थे सड़क पे, तब हम भारत के लोग सड़क पे आए थे, और ज्यादा नहीं आए, बहुत थोड़े से आए थे, बहुत थोड़े से आए थे, क्योंकि पूरे सवर्ण समाज के नहीं आए, थोड़े से सवर्ण समाज के आए। और वो सड़क पे क्या आए, चार घंटे तो सड़क पे आए थे और आके खड़े तो हुए थे, उन पर क्या था, ना तोप ना बंदूक ना गोला ना पैसा ना कार ना कुछ, सीधे सीधे गरीब गरीब से आदमी थे वो। पैसे वाले तो तब भी नहीं आए, बड़े लोग तो तब भी नहीं आए, वही गरीब से गुरबा से लोग आके खड़े हो गए। और संविधान कहता है कि WE the people आज सड़क पे खड़े हो गए हैं और आज सड़क पे खड़े हो गए हैं तो मुझे उनको बचाना है, और वो पेपर वो पन्ना संविधान में इज्जत के साथ वापस जुड़ गया और संविधान उतना बच गया जितनी लड़ाई आपने लड़ी। अगर आप चार घंटे के लिए इकट्ठे होकर एक पन्ना बचा सकते हैं तो पूरे दिन खड़े होकर दो पन्ने बचा सकते हैं संविधान के। और अगर आप हमेशा के लिए खड़े हो जाएँ तो सिख और सरदारों की तरह और पूरी दुनिया में जो लोग इकट्ठे होते हैं उनकी तरह आप अपने संविधान की एक एक चीज बचा सकते हैं। बल्कि बचाने की तो बात छोड़िए, जो बाबा साहब बिना संघ के लिख नहीं पाए, क्योंकि उस समय हम WE the people नहीं थे, बाबा साहब ने तो WE the people बनाया, उस समय तो बस बाबा साहब I the people थे, वन पीपल थे बस, वन पीपल डॉक्टर Ambedkar. अगर वहां WE the people होते तो संविधान में वो सारी बात लिखते जो आज हमें मिलती, हमें यहाँ रोजगार की गारंटी मिलती कि हमारे हर बच्चे को काम मिलेगा, और जिसको काम नहीं मिलेगा सरकार उसको पेंशन देगी। वो देश के ड्यूटी बनती है कि वो अपने नागरिक को पैसा दे, पेंशन दे, अगर काम नहीं दे सकती, काम देने की जिम्मेदारी देश की है। हम ये भीख मांगते रहते हैं कि हमको नौकरी चाहिए, नौकरी मिलनी चाहिए, ये, ये हमारे संविधान की गारंटी है, नहीं कर पाए क्योंकि वो संघ नहीं था उस समय, अकेले थे बाबा साहब। अगर WE the people होते तो संविधान में सारी बातें होती और बाबा साहब इतने कमजोर ना होते कि उनके हाथों से वो जो उन्होंने कम्युनल अवार्ड लेके आए थे वो इलीगल तरीके से छीन लिया, धमका के और आतंकवाद करके छीन लिया वो। तो आज अगर WE the people बनोगे तो तो जीत जाओगे, और अगर WE the people नहीं बनोगे तो यकीन मानना मेरे जो एक्सपेक्टेशन है वो तीस साल की है कि तीस साल में आप वहीं पहुँच जाओगे जहाँ से बाबा साहब ने मरे के जानवर खाते हुए तुम्हें देखा था और माना था। और हो सकता है जितनी महँगाई और जितनी मौके हमारे जा रहे हैं और जो संविधान की जितने हिस्से जा रहे हैं, तीस साल से पहले भी अपनी आँखों के सामने अपने बच्चों को मरे हुए जानवर का मांस खाते हुए देख सकते हो।
अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इस बात को अच्छी तरह समझ लो कि राजस्थान सबसे ज़्यादा तेल पैदा करता है। मगर अब तेल जो बिकेगा वो डिब्बे में बिकेगा, यानी कि जो सौ रुपए किलो का तेल राजस्थान देगा, जो पचास रुपए लीटर का जो तेल वो देगा, वो आपको ढाई सौ रुपये और तीन सौ रुपये लीटर मिलेगा। और आपको तीन सौ रुपये तो सारे मिलेंगे, क्या बोलते हैं, पूरे दिन मजदूरी करने के बाद में, और वो भी काम मिले ना मिले, पंद्रह दिन मिले ना मिले, तो आप कैसे ले लोगे, कैसे तेल तेल खाओगे, कैसे बच्चों को पढ़ाओगे, क्या करोगे? तो अभी तो इकट्ठे हो सकते हो तो कुछ फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि अगर अभी इकट्ठे हो गए तो राजा रानी का राज नहीं है। अभी जो राज है वो संविधान का है, तो संविधान कहता है अभी इकट्ठे हो जाओ तो मैं बचा लूँगा। और भाई मैं ही मर गया, मैं ही खत्म हो गया, तो फिर आपका वोट का राइट खत्म हो गया। फिर तो राजा रानी की जो जनता है वो उसके महल के आगे कितने घंटे बजाते रहो, कितने कहते रहो महाराज महाराज त्राहिमान त्राहिमान, महाराज की मर्ज़ी होगी तो सुन लेगा, नहीं तो आपको डंडे लगवा देगा, नहीं तो कोड़े लगवा देगा, नहीं तो भूखे मरो। तो संविधान होगा तो उसे सुनना पड़ेगा, क्योंकि संविधान में है कि अगर आप त्राहिमान त्राहिमान करोगे, सड़क पे आओगे तो आपका एक्ट बच जाएगा, जुड़ जाएगा। मगर संविधान नहीं है और फिर एक्ट को दूसरा आ गया, फिर तो आपका राइट खत्म हो गया। आप इकट्ठे हुए बाद में तो क्या इकट्ठे हुए? वो खेत का क्या फ़ायदा बचाने का जब चिड़िया चुग जाए खेत, फिर तो आप फिर मरना, फिर जीना, फिर सब कुछ उसी स्थिति में आना। कोई बाबा साहब निकल आया बाहर, फिर कोई अंग्रेज़ अंग्रेज़ आ गए, देश को गुलाम बना लिया, तो वो आपको दे देंगे। सोचो अगर बाबा साहब भी आपके ये पढ़े लिखे, पहली बात तो अगर यहाँ अंग्रेज़ ना होते तो वो पढ़ नहीं पाते, और अगर वो कहीं छुप छुपा के पढ़ भी जाते तो उनको मान्यता नहीं मिलती, और अंग्रेज़ ना होते तो उन्हें कौन पूछता, कौन उनकी बात मानता। तो अब तो अंग्रेज़ भी नहीं है, अब आपकी बात कौन मानेगा? तो अब स्थिति डबल खराब है। अगर बाबा साहब जैसा कोई आ भी गया, दस पांच आ भी गए तो भी कुछ नहीं कर सकते, मगर आप कर सकते हो क्योंकि आप we the people हो। तो इसके लिए अगर किसी का ईगो और अहम टकराता है, किसी को लगता है कि मुझे नेता बनना है, मैं तो नहीं जाता we the people, ना जाए, अरे जुड़ने का काम तो करे, लोगों को जुड़ने का काम तो करे। किसी को लगता है कि ये विचार बड़ा अच्छा है, मैं ऐसा करना चाहता हूं, तो करे, संघ बनाए, करे तो सही। किसी को लगता है कि ये जो चीजें हो रही है बहुत बढ़िया है, मैं तो अलग अलग करूँगा और मैं इसको लंबी लकीर खींच दूँगा। अरे भाई वैसे तो लकीर लकीर खेलने का समय है नहीं, और बहुत सारे लोगों ने लकीर वकीर खींच ली है, इनको छोड़ देना चाहिए, इन लकीरों में कुछ नहीं रखा। फिर भी कोई करना चाहे ट्राई करके देख ले। इलाज एक ही है कि आपको जुड़ना है और जोड़ना है। जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जब जब जुड़ेंगे तब तब जीतेंगे। अभी जुड़ेंगे, अभी नौ बज के चालीस मिनट पे जुड़ेंगे तो नौ बज के इकतालीस मिनट पे संविधान पूरा हो जाएगा, आपके सारे अधिकार मिल जाएंगे। और सौ साल बाद जुड़ेंगे तो सौ साल बाद अगर संविधान रहेगा तो कुछ मिलेगा, और संविधान आ रहा तो अब जुड़ने का मिलेगा नहीं कुछ।
जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतते जाएंगे। सौ जुड़ेंगे सौ जीतेंगे, हजार जुड़ेंगे हजार जीतेंगे, सारे जुड़ेंगे सारे जीतेंगे। तो जिद्द अब जुड़ने की है, जिद्द अब बचने की है, जिद्द जिंदा रहने की है, जिद्द जिंदगी की है। क्योंकि जिसको ये लगता है कि अभी जो तलवार है वो गले पर नहीं अटकी, जिसको ये लगता है कि अभी हमारे अधिकार चले नहीं गए, जिसको ये लगता है कि मैं तो बड़े मजे में हूं, वो थोड़ा और वेट करे, सब जाएगा, किसी का नहीं बचेगा। और जो ये छुटपुटे नेते हैं और जो नेता हैं और जो ये बेवकूफ बना रहे हैं और जो खुद बेवकूफ हैं, इनको इतना पता नहीं है कि जब हम नहीं रहेंगे, जब WE THE PEOPLE नहीं रहेंगे तो नेता क्या करेगा, किसका नेता बनेगा, कौन पूछेगा। अरे हम हैं तो तुम हो भाई, जब हम ही नहीं रहेंगे, प्रजा नहीं रहेगी, झंडा उठाने वाला नहीं रहेगा, जब जय जयकार करने वाला नहीं रहेगा, जब पर्ची कटवाने वाला नहीं रहेगा, जब सुनने वाला नहीं रहेगा, तुम काहे के नेता हो, तो तुम्हारा भी नंबर आएगा। तो उनका नंबर आएगा, वो भी मारे जाएंगे जिन्होंने हमें यहां तक पहुंचा दिया है, मगर हमें उससे क्या, वो मरते हैं, आज मरते हैं, आज मर जाए, ना समझ में आती है, समझ में आती है तो आ जाए, मगर हमें तो बचना है, इसलिए हमें इकट्ठा होना है। तो संविधान को हमने नेता मान लिया कि हमारा नेता संविधान रहेगा, वो हमें रास्ता दिखाएगा। तो हम इकट्ठे होने शुरू हो गए। तो WE THE PEOPLE में आज के समय हजारों लोग, हजारों लोग, हजारों लोग जगह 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 इसकी जिक्र कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं कि भाई इकट्ठा होना है, और अपने नेताओं को कह रहे हैं भाई इकट्ठे हो जाओ, हमारे नेता आप हो, हम आपको नेता मानते हैं, इकट्ठे हो जाओ, चाहे कोई कितना ही बड़ा नेता है, चाहे कितना छोटा है, और नहीं होते हो तो हम आपको छोड़ रहे हैं। तो लोगों को एक पहचान चाहिए कि भाई WE THE PEOPLE होने की कोई पहचान तो चाहिए जिससे हम आपस में एक दूसरे को जोड़ सकें। तो ये जो डब्लू और ई लिखा हुआ है पीले लाल रंग से और काले रंग के घेरे में, ये हमारी पहचान है, ये हमारी जान है, ये हमें बचाएगा। तो दस पांच रुपए खर्च करो भाई, हाथ से बना लो, पीली पेंसिल से, लाल पेंसिल से, काले से बना लो, पेंट से बना लो, नहीं तो दस बारह रुपए में आजकल डिजिटल छपता है। कहाँ छपता है? हर बड़े शहर के अंदर, हर जिले के अंदर डिजिटल प्रिंटिंग प्रेस है, और अगर ना भी है तो कलर्ड प्रिंटिंग प्रेस सबके पास है, और नहीं है तो पांच रुपए का फोटो खींच के बना लो, इसको कार पे चिपका लो, इसका स्टिकर दस बारह रुपए बनता है। यहाँ बी एस आजाद जी हैं, वो बता देंगे, उनसे चैट बॉक्स में पूछ लो, उनका फोन नंबर पूछ लो, इसको बना लो, इसे भैया कार पे लगाओ, इसे स्कूटर पे लगाओ, इसे घर पे लगाओ, दीवार पे लगाओ, इसका झंडा बनाओ, इसे अखबारों में लगवाओ, इसे इसकी पोस्ट बनाओ, इसको लिखो, इसको बनाओ, और जो पोस्ट है WE THE PEOPLE की आ रही है उनको आंख बंद करके आगे भेजो। नहीं, अगर जन जागृति नहीं करोगे तो बच नहीं पाओगे, और जब तक सबको ये नहीं कहोगे कि इकट्ठा होना है तभी हम बचेंगे, और इस काम को खुद नहीं करोगे। एक सौ बयालीस लोग हैं यहाँ, एक सौ बयालीस लोग अगर जुड़ने जोड़ने का काम नहीं करेंगे तो किसी का इंतजार मत करो, वरना हम मारे जाएंगे। कोई नहीं आने वाला बचाने वाला। अत्तदीप भव बनना है, अपना प्रकाश खुद ही करना है। जिद है जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे, इस वाक्य को याद रखें। और इस वाक्य से भी अंतिम वाक्य है कि जिद है जिंदा रहने की, जुड़ेंगे और जिंदा रहेंगे, और जिंदा रहेंगे तो बचेंगे। इसलिए आप सब इस काम में तेजी से लग जाइए। धन्यवाद।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर। शानदार तरीके से जो है वी द पीपल के कॉन्सेप्ट को आपने जो है अच्छे से एक्सप्लेन किया है।
Sudhir जी ने अभी बात करी उस पर थोड़ा सा डिस्कस करना है कि जैसे विचारधारा बन रही है कि संगठन है, संगठन क्या खत्म कर दिया जाए या संगठन को we the people में विलय कर लिया जाए।
उदय राम जी शर्ट
उनका प्रश्न जायज़ है।
एक मिनट एक मिनट इनके प्रश्न जायज़ है बिल्कुल।
पहन के आइए ना।
सुधीर जी इसका जवाब दीजिए सर।
हाँ आपका आपका संगठन कौन सा है सर?
उदय जी उदय जी प्रॉपर।
आपका संगठन कौन सा है जिन्होंने प्रश्न किया?
वीडियो बंद कर दो इनका।
मैं सर एक self help group Ambedkar self help group में चला रहा था।
अच्छा कितनी मेंबरशिप है? कहाँ कहाँ आपका क्षेत्र है काम करने का?
बनियान में बेटा शर्ट पहनो।
हमारा क्षेत्रीय ब्लॉक स्तर पे था सर।
अच्छा। तो
तो उसमें लगभग एक सौ बारह लोग जुड़े हुए थे उस समय।
उस तरह नहीं, जिस टाइप का आपका काम करने का तरीका है, उस टाइप के कुछ और भी लोग हैं आपकी जानकारी में?
जी जी।
तो आप उस टाइप के सब लोगों को इकट्ठा करो ना ऑल इंडिया में।
नहीं नहीं अब तो सर मैं उनको अभी उन्होंने ब्रेकअप दे दिया है मैंने उसको हमने दूसरे के हैंड ओवर कर दिया है।
देखो वी द पीपल ये कहता है कि वी द पीपल के ना जितने भी लोग काम कर रहे हैं, जो जो काम कर रहे हैं, चाहे वो एजुकेशन फ़ील्ड में है, चाहे वो एनजीओ टाइप हैं, चाहे वो पॉलिटिकल है, चाहे वो धम के हैं, चाहे वो हमारे साधु संतों के हैं, चाहे वो बच्चों के एजुकेशन के हैं, चाहे वो महिलाओं के हैं, क्योंकि वो सारे के सारे लोग इकट्ठे होने हैं तो किसी को छोड़ नहीं सकते आप। तो किसी को छोड़ना नहीं है। और वी द पीपल में आप और पहले से ही वी द पीपल में है, आपको मर्ज होने की आवश्यकता नहीं है। वी द पीपल ये कहता है, समण संघ ये कहता है, संघ ये कहता है कि चाहे देश में है चाहे विदेश में है, जो व्यक्ति समण समाज का है, समण का मतलब एस सी एस टी है, वो वी द पीपल का सदस्य होता है।
जी।
तो आपका जो एनजीओ जो आप काम कर रहे हैं वो पहले से ही वी द पीपल में है। इसमें कहीं कोई नोटरी में जाके या कहीं मजिस्ट्रेट में जाके स्टाम्प नहीं लेनी है।
जी।
आपने ये कह दिया कि मैं आज से क्या बोलते सबको इकट्ठा करूँगा और मैं इकट्ठा होना चाहता हूँ तो हो गया काम। देखो, हम जब अलग हुए थे तो किसी ने हमें स्टाम्प पर लिख के थोड़ी दिया था, किसी ने कोई कागज़ पर लिख के थोड़ी दिया कि आज से क्या बोलते हैं अवध कुमार जी और बृजमोहन जी अलग अलग हो गए। किसने कहा? ये सब हवा में चल रहा है। तो आप वी द पीपल ही हैं। आपको अगर ये आइडियोलॉजी लगती है कि अब ये आइडियोलॉजी के बिना हमारा काम नहीं चल पाएगा और ये अभी और समझ नहीं है तो और समझे, मीटिंग में आके लोगों से सब यह प्रश्न पूछें। और आप जो काम कर रहे हैं उस काम में जो और तरह के लोग हैं उनको ये कहें कि भाई सब इकट्ठा होना है और एक ही तरह से होना है। आप ये कर सकते हैं कि आप अपना जो काम करते हैं उस पर वी द पीपल लिखना शुरू कर दें और ये हम वी का लोगो लगाना शुरू कर दें। आप काम बंद ना करें, मगर इकट्ठा करना है काम आपने।
जी जी।
और, और जितने भी तरह के लोगों के जो संगठन है जो काम करें उनको लगातार ये कहना है कि भाई इकट्ठे हो जाओ। देखो, देश में पॉलिटिकल पार्टी तो रहेगी, पॉलिटिकल पार्टी से तो पॉलिटिकल पार्टी लड़ेगी ना, हम थोड़ी लड़ेंगे।
हम तो यहाँ जो लोगों को जागरूक कर रहे हैं तो हमारा काम पॉलिटिकल करने का नहीं है।
जी, जी।
तो हमारी पॉलिटिकल पार्टियाँ सारी बिखरी हुई हैं, वो एक होगी तो तो हम उसको सपोर्ट करेंगे ना तो तो हम जीतेंगे ना। और अगर हम दस हज़ार को सपोर्ट करेंगे तो हम तो मर जाएँगे।
बिल्कुल सर, बिल
तो जितने भी धर्म के लोग हैं, जितने भी पंथों को मानने वाले लोग हैं, साधुओं को मानने वाले, बाबा को मानने वाले, उनसे भी हम कहते हैं इकट्ठे हो जाओ।
हम उस
तुम अलग अलग मतों के अलग अलग पंथों को मानोगे तो कैसे होगे? चलो अलग अलग मानते भी हो तो इकट्ठे तो हो जाओ। तो इकट्ठे हो जाओगे तो आपका पैसा एक जगह जाएगा। और जितने भी सामाजिक संगठन हैं, जो जो हमारे पास पर्चे लेके आते हैं, उनको भी हम ये कहते हैं, अरे भाई जब समाज का भला सबको कर रहे हो और सब ये कहते हो कि समाज का भला करना है तो भाई अलग अलग क्यों हो? फिर समाज का भला कैसे हो रहा है? या तो तुम बेवकूफ़ हो या हमें बेवकूफ़ बना रहे हो, या हम दोनों बेवकूफ़ हैं, क्योंकि आप हमें बना रहे हो और हम बन रहे हो। तो भाई आप सारे सामाजिक संगठन इकट्ठे करो। वो सामाजिक संगठन भी वी द पीपल में है, वो राजनीतिक संगठन भी वी द पीपल में है, आप भी वी द पीपल पर हम भी वी द पीपल में हैं। हम तो सभी भारत के लोग हैं। तो आप बस ये डब्ल्यू ई लगाना शुरू करो, काम बन जाएगा।
जी, जी। लेकिन जी, जी।